प्यारे विद्यार्थियों, आज की क्लास में आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन है। आज उसी का आपको हम दूसरा पार्ट आपको हम दे रहे हैं, ठीक है। इसके पहले आपको हम जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न माइनर वाला बीए वाला आपको एक पेपर, एक क्या बोलते हैं, एक भाग आपको दे चुके हैं, ये दूसरा भाग है। चलिए पचास प्रश्न उसमें है, उसके बाद वाला प्रश्न आपको हम इसमें शुरुआत करते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान परमाणु बम बम किसने विकसित किया था? तो मित्रों, परमाणु बम विकसित किसने किया था? अमेरिका ने। अमेरिका में भी किसने बनाया था? रॉबर्ट ओपेनहाइमर द्वारा मैनहट्टन परियोजना के अंतर्गत विकसित किया गया था। जबकि परमाणु हथियार बनाने वाले, परमाणु बम बनाने वाले थे ऑटो हान। क्योंकि परमाणु बम बना लेने मात्र से ही जो है आप वो क्या बोलते हैं, बना लेना मात्र ही बड़ी चीज नहीं है, उसका परीक्षण की जो व्यवस्था हुई थी ये मैनहट्टन परियोजना के अंतर्गत अमेरिका ने किया था। निर्माता है ऑटो हान। अब विकसित कौन किया था? रॉबर्ट ओपेनहाइमर द्वारा मैनहट्टन परियोजना के अंतर्गत ये संपूर्ण जो है परीक्षण की व्यवस्था की गई थी, ठीक है। चलिए, क्यूबा मिसाइल संकट ने दुनिया के किन दो देशों को के बीच परमाणु युद्ध के कगार पर ला खड़ा कर दिया था? तो वो है संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ। इन दोनों को क्यूबा मिसाइल संकट यानी क्यूबा घटना उन्नीस सौ बासठ की है। उसी समय क्यूबा घटना क्या है, थोड़ा इसके बारे में हम संक्षिप्त में बता देते हैं। तो बच्चों, क्यूबा जो है एक साम्यवादी कंट्री है जो खास करके अमेरिकन महाद्वीप के बीच में अटलांटिक महासागर में एक अमेरिका के नज़दीक ही एक जो है द्वीप है, ठीक है। चूंकि साम्यवादी है तो उसने अपने यहाँ सोवियत संघ को व्यवस्था दिया कि आप आके हमारे यहाँ अपने परमाणु मिसाइलों को लगा सकते हैं। तो जैसे अमेरिका जो सॉरी जैसे जो है उसने सोवियत संघ जैसे जो है अपनी व्यवस्था करके वहाँ से जहाज़ों पे लाद कर अपने प्रक्षेपास्त्रों को लेके चला, तो तुरंत अमेरिका को लगा कि ये हमारे लिए खतरा है, तो उसने क्यूबा की नाकेबंदी कर दी। यानी क्यूबा तक कोई भी जहाज नहीं पहुंचने पाएंगे, ऐसा नाकेबंदी उसने कर दिया था, जो कि वास्तव में उसकी सुरक्षा के लिए खतरा था। तो उसी समय एक ऐसा समय था जब दोनों देशों के बीच में या दोनों महाशक्तियों के बीच में परमाणु युद्ध होते होते बचा था, तो इसी को हम कहते हैं क्यूबा मिसाइल संकट, ठीक है। चलिए, किस देश ने वन बेल्ट वन रोड पहल की शुरुआत की? तो वो बच्चों है चाइना। व्यापार प्रतिबंध क्या है? व्यापार प्रतिबंध है व्यापार पर पूर्ण प्रतिबंध, ठीक है, ये है। ऑपरेशन बारबरोसा किस युद्ध में हुआ था? तो ऑपरेशन बारबरोसा जो है यह द्वितीय विश्व युद्ध का एक भाग है, ठीक है। नेपोलियन के किस युद्ध, नेपोलियन के युद्ध किस सदी में हुए थे? तो बच्चों नेपोलियन के युद्ध 19वीं सदी में हुए थे, 19वीं सदी के प्रारंभ में, जैसे अठारह सौ, अठारह सौ के बाद जो हुए थे, 19वीं सदी लग गई तो उसी के बाद जो है नेपोलियन के युद्ध हुए थे, तो 19वीं सदी के प्रारंभ में, ठीक है। क्योंकि उन्नीस सौ अठारह सौ पंद्रह जो आखिरी युद्ध था वो है वाटरलू, जिसमें नेपोलियन गिरफ्तार किया गया था। वही नेपोलियन जिसे युद्ध में, युद्ध का देवता, युद्ध के इतिहास में युद्ध का देवता कहा जाता है, जो फ्रांस का था। ठीक है, किस युद्ध में खाई युद्ध सामरिकी का व्यापक प्रयोग देखा गया? तो वो है प्रथम विश्व युद्ध। और प्रथम विश्व युद्ध का एक भाग है सोमे का संग्राम, जिसमें प्रथम बार सॉरी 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 बच्चों, खाई युद्ध का मतलब होता है गतिरोध की सामरिकी, जो कि क्या बोलते हैं ये मशीन गनों और तोपों के द्वारा ये गतिरोध, यानी जो खाई खोद कर जो है उसमें छुप कर युद्ध करने की प्रक्रिया को हम खाई युद्ध कहते हैं, जो एक प्रकार से गतिरोध है, ना तो आप आगे बढ़ सकते हैं ना पीछे हट सकते हैं, तो उसे हम खाई युद्ध कहते हैं। और इसी खाई युद्ध को समाप्त करने के लिए टैंकों का जन्म हुआ था। ठीक है, ये प्रथम विश्व युद्ध का एक भाग था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किस देश ने ब्लिट्जक्रिग युक्ति का प्रयोग किया, ब्लिट्जक्रिग समरतंत्र का प्रयोग किया? तो किया था वो जर्मनी। साइबर सुरक्षा का अर्थ क्या होता है? डिजिटल खतरों से सुरक्षा, यानी इलेक्ट्रॉनिक खतरे जो होते हैं। डब्ल्यूएमडी शब्द का क्या अर्थ है? सामूहिक विनाश के हथियार। डब्ल्यूएमडी। चलो अगला है सामूहिक विनाश के हथियार। भारत और पाकिस्तान के बीच पहला युद्ध कब हुआ? तो हुआ था 1947, 1947 में। वर्साय की संधि में अधिकार ने आधिकारिक तौर पर किस प्रमुख युद्ध को समाप्त किया? तो बच्चों वर्साय की संधि प्रथम विश्व युद्ध को समाप्त किया था। ठीक है, शीत युद्ध किन दो देशों के बीच एक भू राजनीतिक भू राजनीतिक संघर्ष था? तो वो देशों के क्या महाशक्तियों के बीच में था, जो है संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ। संघर्षण का युद्ध क्या है? संघर्षण का युद्ध क्या है? वो है संसाधनों के क्रमिक क्षरण के साथ एक लंबा संघर्ष, जिसे एक प्रकार से न्यून तीव्रता संघर्ष भी कहा जा सकता है, जिसमें संघर्ष हो। ठीक है, निम्न में से किनके मध्य झेलम की लड़ाई लड़ी गई थी? तो सब लोग जानते हैं सिकंदर और पोरस के बीच में लड़ी गई थी। निम्न में कौन सा लड़ाकू विमान भारत द्वारा विकसित किया गया है? तो बच्चों ये है तेजस, यही भारत के द्वारा विकसित किया गया था। बाकी एफ सोलह अमेरिका का है, एफ अठारह भी अमेरिका का है, राफेल ये फ्रांस का है। ठीक है, चलिए कारगिल संघर्ष के समय भारत का प्रधानमंत्री कौन था? तो कारगिल के संघर्ष के समय भारत की बीजेपी गवर्नमेंट के प्रधानमंत्री थे श्री अटल बिहारी वाजपेयी। ठीक है, ए बी वाजपेयी। सोवियत संघ जो अब रूस के नाम से है, अपना पहला परमाणु परीक्षण किस वर्ष किया? तो वह जो है अपना परमाणु परीक्षण उन्नीस सौ उनचास में किया था। भारत की परमाणु नीति निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित है? तो वही है नो फर्स्ट यूज, अर्थात पहले हम प्रयोग नहीं करेंगे।
भारत में थोरियम का प्राथमिक स्रोत कौन सा खनिज है? तो प्राथमिक स्रोत जो थोरियम का है वो है मोनाजाइट। निम्न में से किस भारत ओ किस भारत के मिसाइल मैन के, अरे किसे होना चाहिए बच्चों, थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है। निम्नलिखित में से किसे भारत के मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है? वो हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। ठीक है, यहाँ आपको हम दो चीजें बताएंगे। इसमें है डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा, ये भारत में परमाणु कार्यक्रम के जनक हैं। उसके बाद डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कलाम ये हैं मिसाइल मैन। ठीक है, वियतनाम युद्ध के दौरान रासायनिक हथियारों का मुख्य उपयोगकर्ता देश कौन सा था? जो रासायनिक हथियारों का उपयोग करता था वो था संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका ने वियतनाम युद्ध के युद्ध में भारी मात्रा में रसायनों का छिड़काव किया था इन्होंने। भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ के दौरान भारत का थल सेना प्रमुख कौन था? तो वो थे जनरल चौधरी, जे एन चौधरी। इनमें से किस देश के पास परमाणु हथियार नहीं है? तो परमाणु हथियार नहीं है वो है स्पेन के पास। ठीक, निम्न में से कौन सा देश उन्नीस सौ तिहत्तर में योम किप्पुर युद्ध का हिस्सा था? बच्चों योम किप्पुर युद्ध पहली बात आपको बता दें, ये अरब इजराइल युद्ध का एक हिस्सा है उन्नीस सौ तिहत्तर के। ठीक है, तो इजराइल है, आप देख सकते हैं। यूनानी युद्ध संरचना फ्लैंक्स की सबसे छोटी इकाई क्या थी? तो सबसे छोटी इकाई इसकी कहलाती है फाइल। ठीक, तो बच्चों उम्मीद करता हूँ वे पचहत्तर ही प्रश्न थे, तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में जरूर आया होगा। बाकी पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। और इसमें रुक जाइए, पहले हम देखते हैं इसमें पचहत्तर प्रश्न था।